Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर Pakpatarkar Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे भारतीय मूल के सुमित जैन साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat, pakistan और चाइना पे बहुत ही जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। तो ये वीडियो काफी मजेदार होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट नॉलेजेबल और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
जीतते भी हैं, पैसा भी फेंकते हैं, धांधली भी करते हैं, काउंटिंग में भी दिक्कत दिक्कत आती है। लिब्रांडो का यही सिस्टम है भाई। आपको क्या बता रहा, pakistan में तो यही कुछ चलता है। वो अमेरिका ने आप ही से सीखा है, क्योंकि 20 साल आपके साथ लगाए हैं तो सीख लिया कुछ कि इलेक्शंस नहीं सिलेक्शंस कैसे की जाती हैं। तो कुछ तो सिखाई दिया आपने भी अमेरिकन को। अब आफ्टर ऑल इतने डॉलर लिए हैं तो कुछ तो देंगे ना रिटर्न में। तो ये जो अमेरिका में है अभी इतनी धांधली करने के बाद भी मुझे ऐसा लगता है कि it's going to be neck to neck. और ट्रंप को अगर प्रेसिडेंट बनना है उसे जाके लड़ाई करनी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट में। मैं बार बार बोलता हूं कि मुझे ऐसा दिखाई देता है कि Trump will have to go to the Supreme Court, क्योंकि लिब्रांडू कभी भी इलेक्शंस जीतने के बाद या हारने के बाद इतनी आसानी से वो अपनी सीट को छोड़ते नहीं है। तो it is going to be a fight, सड़कों पर लड़ाई आएगी। और चाइना चाहता है कि अगर ट्रंप जीता तो सड़कों पर लड़ाइयाँ शुरू हो, वहाँ पे सिविल वॉर शुरू हो। टाइम बताएगा कि क्या होगा, but I do not see good times coming in America.
लेकिन सर जो ट्रंप के कई हमने स्टेटमेंट देखे जिसमें उन्होंने कहा कि जो इमिग्रेंट्स हैं उनको निकाला जाएगा, बॉर्डर जो है वो बंद कर दिए जाएंगे, इस किस्म की चीज़ें। उसमें सिर्फ पाकिस्तानी जो है उनके लिए प्रॉब्लम नहीं है, दुनिया के हर कंट्री से लोग वहां पर पहुंचे हैं और एक तरह से वहां पर जॉब भी कर रहे हैं अपना जो भी। आपको लगता है वाकई में वो सारी पॉलिसीज को लेकर भी आ जाएंगे और लोगों को निकाला भी जाएगा, बॉर्डर को भी जो है वो ज्यादा क्लोज किया, मतलब एक तरह से टाइट की जाएगी सिक्योरिटी वगैरह को लेकर?
Arzoo ji, जब ट्रंप पहले भी थे 2016 से 20 तक, तब उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था that country without borders is not a country. Biden ने आकर पूरे बॉर्डर्स खोल दिए, जिसको आना आइए। और वहां पर आपको देखिए, जो पढ़ा लिखा आदमी होगा वो कभी भी बॉर्डर को इलीगली क्रॉस कर कर नहीं जाएगा। जो बेकार निठल्ले, जिनको को काम नहीं करना और जो जिहाद करना है और जो गजवे अमेरिका करना है, वही जाएंगे। तो इन लोगों को बाहर धक्के मार के नहीं निकाला जाए तो क्या किया जाए? ये ये धक्के खाने के लिए ही पैदा हुए हैं। तो अगर अमेरिका वहाँ पर बॉर्डर पे फेंसिंग की बात, जैसे ट्रंप ने बोला कि मैं फेंसिंग करूंगा, लास्ट टाइम भी जब वो प्रेसिडेंट थे उन्होंने फेंसिंग किया था और उन्होंने जो लोग हैं इलीगली अमेरिका में एंटर करते थे उनका आना बहुत डिफिकल्ट कर दिया था। तो इस बार भी वो यही कुछ करने वाले हैं, इलीगल्स को पकड़ के बाहर निकालने की वो बातें बोलते हैं, but is it going to be possible? मुझे नहीं लगता कि बाहर निकाल सकते हैं। हाँ, वो आगे से जो जिहादियों ने आना है अंदर उनको रोक जरूर सकते हैं, and he is going to do that. ऊपर से उन्होंने ये भी बोल दिया कि जो भारतीय वहां पर अमेरिका में काम करते हैं उनके वो वीज़ा को एक्सटेंड करने वाले हैं, उन्हें परमानेंट रेजिडेंसी देने वाले हैं। यानी कि जो जिहादी हैं उनको धक्के मार के बाहर निकालने की बातें बोली जाती हैं, और जो पढ़े लिखे काम करने वाले हार्ड वर्किंग लोग हैं उन्हें वो एक रेड कारपेट वो देने वाले हैं। तो let's see, we are also waiting for Trump to win and I think he is going to be good for Bharat.
बिल्कुल सर, होना भी यही चाहिए। खैर इलीगल्स तो हम तक अफगानिस्तान वालों को पकड़ पकड़ के निकाल रहे हैं, तो अमेरिका को भी ऐसा करने का पूरा राइट है। लेकिन अगर हम बात करें ईरान और इसराइल की, आ, क्या लग रहा है आपको, कहाँ पर ये जंग रुकती दिखाई दे रही है या ये अभी सालों साल चलती रहेगी?
Arzoo ji, पहली बात यह है कि इसराइल ने जो किया मज़ा आ गया देखकर, और यही होना चाहिए कि एक कंट्री जो पागल हो गया हो, जिसको लगे कि वह दूसरे की एग्जिस्टेंस को मुझे ख़त्म करना है और वहाँ पे जाकर वो बार बार उनको तंग करेगा, तो इसराइल को तो हमला करना ही था। और क्या हमला किया है, ईरान को यही समझ नहीं आया कि प्लेन कब उड़ के आया और कब उड़ के चला भी गया और सब कुछ स्वाहा भी कर गया। मगर कुछ कंट्रीज़ होती हैं जिनको पता ही नहीं लगता, दो दो दिन के बाद पता लगता है कि भाई कुछ हो गया है हमारे यहाँ पर। तो ये तो देखिए कई कई लोगों कंट्रीज़ का क्या होता है कि साया भी जिसके ऊपर पड़ जाता है उनको भी समझ नहीं आती, तो ईरान के ऊपर भी साया है किसी कंट्री का। तो ये ये हो गया है इसराइल ने जो किया वहाँ पर। सुना है खमेनी खमेनी की जो है टाइम फिश हो गई है, वो बाहर ही नहीं निकल रहा है। और ये एक इंफॉर्मेशन भी आई कि वो मरने वाला है। मैं कि अभी तो इसराइल ने दो चार बॉम्ब फेंके हैं, और ये जो कहता था कि अल्लाह के सिवाय मैं किसी से डरता नहीं हूँ, ये दो बॉम्ब गिरने से ही डर गया है। टांगे कांप रही हैं, नहीं टांगे नहीं कांप रही, कांपे टांग रही हैं। तो ये तो हालत है खमेनी की, जो अपने आप को बोलता था कि मैं सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान, और वो डर गया है, इतना बुरा हाल है उसका। और ये जो दुनिया बोल रही है कि वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू हो जाएगा, ईरान इसका बदलेगा, बदला लेगा, कैसे लेगा?
हम्म।
आप सोच कर देखिए, हिजबुल्लाह की पूरी टीम ऊपर चली गई, दूसरी टीम आई बी टीम ऊपर चलेगी, सी को अभी अनाउंस किया था कि अभी ये इनका लीडर बनने वाला है, वो भी ऊपर चला गया है। अब तो उन्होंने पेपरों में निकाल दिया है कि हिजबुल्लाह लीडर रिक्वायर्ड। मुझे लगता है आपको बोल देना चाहिए कि भाई मैं भेजती हूँ यहाँ से लीडर, क्योंकि आपके यहाँ पे उसके हिजबुल्लाह को प्यार करने वाले लोग बहुत हैं। तो मैंने तो वैसे मोदी जी को बोला भी था कि आप उल्टी गंगा बहाई दीजिए, क्योंकि बहुत लोग हैं जो हमास, हिजबुल्लाह के जो जानवर हैं, इनकी सपोर्ट में Bharat के अंदर भी हैं। आप एक काम कीजिए, इन सबको भेज दीजिए, और सुप्रीम लीडर्स की तो वहाँ पर वैसे भी ज़रूरत है हिजबुल्लाह को। तो जो इसराइल ने काम किया है, लेबनान में जाकर उनके जहाँ जहाँ पर मिसाइल और हथियार पड़े थे उन सबको एक ही रात में उड़ा दिया। यानी कि जिस रात उन्होंने ईरान पे अटैक किया उसी दिन लेबनान में जाकर उन्होंने सारे हथियार सारे डिस्ट्रॉय कर दिए। आपको जानकर हैरानी होगी, इतना हथियार पड़ा था कि जब उसको डिस्ट्रॉय किया गया है ऐसा लगा कि अर्थक्वेक आ गया है। 4.6 रिक्टर स्केल के ऊपर तो वाइब्रेशंस आई हैं पूरे उस एरिया में, और जो इमरजेंसी अलर्ट्स होते हैं वो अनाउंस हो गए थे। इतना उन्होंने डिस्ट्रॉय किया है। तो ईरान अब अगर हमला करेगा भी तो कैसे करेगा?
उसके पास ना तो हथियार है, मिलिट्री बेसिस डिस्ट्रॉय कर दिए, हथियार खत्म हो गए, हिजबुल्लाह की टीम नहीं है, रहा क्या है, एक खमेनी था ऊपर जाने वाला है। तो आप समझ लीजिए कि ईरान अब कुछ नहीं करेगा, धमकियां देगा। सुलेमानी को मारने के बाद भी उसने बोला था हम बदला लेंगे, भाई पाँच साल हो गए हम वेट कर रहे हैं। उसके बाद इनकी इतने इंस्टॉलेशन खराब किए गए, हम बदला लेंगे, कुछ नहीं हुआ, अभी भी कुछ नहीं होगा।
मैं अभी आप रिप्लाई कर रहे थे तो मैं सोच रही थी कौन रह गया आज के शो में जिसको सुमित सर ने अभी तक गालियां नहीं बकी, तो मुझे वो रोहित का दोस्त याद आया, पन्नू कनाडा। तो लास्ट में शो के कनाडा के लिए भी कुछ बोल ही दीजिए कि ये क्या चल रहा है।
अरे
और ये भी खत्म होती हुई कहानी नहीं लग रही। ये हर कुछ दिन के बाद जो है यही कुछ हो रहा होता है कि कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर जो है वो जाकर खालिस्तान वालों के साथ खड़े हो जाते हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि जो ये है अपना ट्रूडो, जिसको मैं टिड्डीमल बोलता हूँ, ये इसका नाम है जस्ट इन ट्रूडो। ये एक्चुअली जस्ट आउट ट्रूडो बनने वाले हैं बहुत ही जल्दी, इसलिए उस बौखलाहट में ये सारे काम करते जा रहे हैं। दूसरी बात, ये एकता कपूर के जो सीरियल होते हैं उसका कोई करेक्टर लगता है, कभी आता है अपना गंद डाल के चला जाता है, बाकी सब लड़ते रहते हैं, ये अपना आराम से जाकर साइड पे बैठ जाता है ट्रूडो। वही हाल है इसका एकता कपूर के सीरियल वाला हाल है, इसका वही होगा।
मगर मगर वो सीरियल खत्म नहीं होती, ये याद रखें, सालों साल खत्म नहीं होती वो सीरियल।
वो सारे वो जो सीरियल है चलता रहता है, इसका भी सीरियल चलता जा रहा है जब तक पन्नू का काम वन टू थ्री नहीं होता। बिलीव कीजिए, जब बाकी के निज्जर नहीं रहा, सूखे को गीला कर दिया, ये पन्नू का भी पकौड़ा बनने वाला है बहुत जल्दी। उसके बाद ये सारा जो रोना और धोना है ये ख़त्म हो जाएगा। हम तो वेट कर रहे हैं कि भाई आपने बोला था, एलिगेशन लगाए थे हमारे एनएसए के ऊपर, हमारे होम मिनिस्ट्री के ऊपर, इवन कि हमारे जो ये हाई कमिश्नर के लोग होते हैं उनके ऊपर, प्रूफ तो दे दो यार, हम प्रूफ मांग रहे हैं, छोटी सी बात है, प्रूफ दे दीजिए। वो प्रूफ नहीं दे पा रहे हैं। कहते हैं इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है। इंटेलिजेंस की रिपोर्ट तो मेरे पास भी है कि ट्रूडो ने Bharat में मोदी जी को गवर्नमेंट को गिराने के लिए बड़े काम किए, तो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट तो मेरे पास भी है जो ट्रूडो के पास है, तो इसमें क्या फ़र्क है? तो अब क्या हम ट्रूडो के ऊपर सीधा एलिगेशन लगा देंगे? भाई हम रिस्पॉन्सिबल कंट्री हैं, उसके जैसे जस्ट आउट नहीं है।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन बहरहाल ये टेंशन भी खत्म होनी चाहिए। मुझे आपकी एकता कपूर वाले सीरियल से याद आया कि मेरी मदर बड़े शौक से देखा करती थी। मेरे भाई यूरोप से आए तो मेरी मदर देख रही बैठ के, अच्छा वो चले गए, उसके बाद दो साल के बाद आए तो मम्मी फिर मम्मी देख रही बैठी हुई, तो कहते ये अभी तक खत्म, हाँ मजे की बात कि स्टोरी उधर ही।
और स्टोरी और स्टोरी वहीं पर है, स्टोरी चली नहीं।
तो मेरे भाई ने कहा कि ये आगे नहीं कुछ नहीं हुआ, नहीं कुछ नहीं, अभी तक चल रहा था। वही मुझे यहाँ भी लगता है कि जो आप कह रहे हैं ना, ये भी ऐसे ही चलेगा कनाडा और पाकिस्तान का, ना कभी बनना है ना कुछ होना है, लेकिन ये कि एक उन्होंने अपना एक ड्रामा सा क्रिएट करना है, वो हर कुछ दिन के बाद क्रिएट हो जाता है।
नहीं, मुझे लगता है कि मैंने पहले भी बोला था आपको एक बार कि मोदी जी को एक सी वर्ड है, उसे बड़ी ही सख्त नफरत है। उसमें चाइना, कनाडा, कांग्रेस और एक पंजाबी वाले चू होता है, इन सबसे बड़ी नफरत है। तो उसमें कनाडा बीच में आ गया बिना बात पे, और अदरवाइज कोई ऐसी बात नहीं थी।
<laughs> कनाडा को अपना नाम बदल लेना चाहिए, फ़ौरन कुछ और नाम रखें, यही है।
हमने तो बोला है, हमने तो बोला है कि जो चाइना कनाडा है उसके पास बहुत ज़्यादा खाली जगह है, तो उसको वहाँ पे खालिस्तान डिक्लेयर कर ही देना चाहिए। एक तो सी से बाहर निकल जाएंगे और खालिस्तान का खालिस्तान भी बन जाएगा, तो दो काज एक काम, दो काज हो जाएंगे।
बिल्कुल ऐसे ही कुछ सोचना चाहिए उनको। आपको हमारी तरफ से एडवांस में हैप्पी दिवाली और होपफुली के अगर हो सकता है हरिमोहन जी या कोई ना कोई शो करे तो मुलाकात भी हो जाए, लेकिन ये कि फिर भी अगर नहीं भी हुई तब भी हैप्पी दिवाली आपको भी, आपकी फैमिली को भी। Thank you so much कि आपने आज join thank you, thank you.
Thank you so much. Same to you, same to you, thank you.
Thank you, thank you.
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और सुमित जैन साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे सुमित जैन साहब ने ना सिर्फ हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट और जबरदस्त जानकारी दी बल्कि बीच बीच में वो Arzoo kazmi की टांग भी खींचते रहे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.